तो देखिए, कल ही मैंने आप लोगों को बता दिया था कि ganapath का जो टीजर है वो एक दो दिन डिले हो सकता है और आज मेकर्स की तरफ से ऑफिशियल अनाउंसमेंट आ गया है कि टीजर आज हमें देखने को नहीं मिलेगा। कई लोग अभी भी सुबह से वेट कर रहे थे कि शायद टीजर देखने को मिले, लेकिन टीजर जो है उसे शिफ्ट कर दिया गया और अब टीजर हमें देखने को मिलेगा परसों, यानी कि 29 सितंबर को। मुझे तो पता नहीं, समझ ही नहीं आ रहा कि पूजा एंटरटेनमेंट वाले करना क्या चाह रहे हैं। मतलब 29 तारीख से आप देखेंगे तो फिल्म की रिलीज में सिर्फ 20-22 दिन का समय बचेगा। इसी बीच अब ये टीजर भी देंगे, सॉन्ग्स भी देंगे, ट्रेलर भी देंगे। अरे भैया, इतने सालों से ये फिल्म बन रही थी, इतना वेट कर रहे थे इतने सालों से, इतनी बार पोस्टपोन्ड हो रही थी, एटलीस्ट प्रमोशन तो फिल्म का अच्छे से करना चाहिए इन लोगों को। आप देखिए मिशन रानीगंज आ रही है, पूजा एंटरटेनमेंट प्रोडक्शन हाउस की फिल्म है वो, उसको भी देखिए 6 अक्टूबर को वो फिल्म रिलीज होनी है, लेकिन कहीं पे कुछ हाइप ही नहीं है उस फिल्म की, जबकि उसका टीजर अच्छा था, अभी ट्रेलर आया वो भी अच्छा था, ऑडियंस को पसंद आ रहा है टीजर ट्रेलर, लेकिन उसका कुछ प्रमोशन ही नहीं कर रहे हैं। पहला सॉन्ग आया, उसका पहला ऑडियो वर्जन आ गया, फिर अगले दिन भैया वीडियो दिया। उसके अलावा आप यहाँ देखेंगे ganapath के साथ भी उन्होंने यही किया, पहले पोस्टर के से पहले तो उन्होंने ऑडियो वर्जन दे दिया वो जय गणेशा सॉन्ग का। उसके अलावा देखेंगे तो मिशन रानीगंज की फुल एल्बम है वो ऐसी रिलीज हो चुकी है, कल किसी को अभी तक पता ही नहीं है। तो इस तरीके से चीज़ें चल रही हैं और मुझे लगता है कि Tiger Shroff के फैंस को आवाज़ उठानी चाहिए कि एटलीस्ट भैया ganapath का तो प्रमोशन कर लो, जो फिल्म अब हाथ में है कम से कम उसका तो प्रमोशन अच्छे से करो। बाकी देखिए टीजर वगैरह से उम्मीदें हैं सभी को कि धांसू टीजर होगा, Tiger Shroff फिल्म के जरिए कमबैक करेंगे। अभी पिछली उनकी कुछ फिल्मों को आप देखेंगे तो ऑडियंस ने कुछ खास पसंद किया नहीं, लेकिन आप देखेंगे तो Tiger Shroff का बॉक्स ऑफिस पुल अच्छा है, क्योंकि बागी 3 उस वक्त आप देखेंगे तो लॉकडाउन लग गया था वो फिल्म जब थिएटर में थी, और यदि लॉकडाउन ना लगा होता तो वो ईजिली देखिए 95-96 करोड़ रुपीस का इंडिया नेट तो वो कर ही चुकी थी, और लॉकडाउन ना होता तो 100 करोड़ पार चली जाती, जबकि नेगेटिव रिव्यूज थे उस फिल्म के। तो Tiger Shroff का बॉक्स ऑफिस पुल अच्छा है, यदि ganapath का प्रमोशन अच्छे से किया जाता है तो ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे धमाल मचा सकती है। बाकी ये पूजा एंटरटेनमेंट और Tiger Shroff के फैंस के हाथ में ही है सब। आपका क्या है इस पर कहना, कमेंट करके जरूर बताएं।